हेलो बच्चों, welcome to your own YouTube channel. तो बच्चों आज हम चैप्टर नंबर 16 वन वीडियो में पूरा का पूरा चैप्टर समझने वाले हैं, ठीक है। तो चैप्टर का नेम है electric current and its chemical effect. तो बच्चों इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसी ही यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए टाइम टू टाइम लाता रहूँगा, ठीक है। तो इस चैप्टर की हम स्टार्टिंग करते हैं बच्चों। बहुत ही अच्छा, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपको एक बार में समझ में आएगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि कंडक्टर्स क्या होते हैं। देखिए हमारी डेली लाइफ में ऐसे हम बहुत सारे एग्जांपल्स देखते हैं जहां पर कंडक्टर से हम, अ, जो है फैमिलियर होते हैं। फॉर एग्जांपल आपके घर में जो वायर हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, जिसकी वजह से फैन चलते हैं और सारी चीज़ें चलती हैं, ठीक है। तो कंडक्टर्स को समझने के लिए हम एग्जाम्पल ले सकते हैं वायर का, तो वो कंडक्टर होते हैं। अब कंडक्टर कौन नहीं होते, तो जो मटेरियल, जो सब्सटेंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते उनको हम बैड कंडक्टर या इंसुलेटर कहते हैं। अब एक बात बताइए, आयरन रॉड है तो क्या वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है? यस, तो वो इसका मतलब क्या हुआ, वो कंडक्टर हुआ, ठीक है। और नॉन कंडक्टर्स क्या होंगे, जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो सॉलिड के बारे में तो हम समझ चुके हैं, लेकिन आज का जो टॉपिक है वो है, अ, लिक्विड्स के बारे में कि क्या लिक्विड भी कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी या नहीं करते हैं। तो मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं कि हमारे पास एक मान लीजिए ये कंटेनर है, हमने क्या किया, इसमें एक बैटरी लगाई। बेटा ये बैटरी का सिंबल होता है, किसका सिंबल है ये? बैटरी का सिंबल है। और यहां पर हमने ये बल्ब लगाया है। अब देखो यहां से ये पूरा कनेक्शन जो है वो तो वायर का है, तो करंट यहां से यहां तक तो जा सकता है, लेकिन अब करंट के पूरे सर्किट बनने के लिए, यानी पूरे सर्किट में करंट के पास होने के लिए अगर लिक्विड कंडक्ट नहीं करेगा तो ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब एक बात बताइए कि अगर हमने इसको ऐसे करके कनेक्ट कर दिया वायर के थ्रू तो ऑब्वियसली बल्ब ग्लो करेगा, लेकिन अगर ये वायर नहीं है, ओनली लिक्विड इसके बीच में है, तो क्या ये कंडक्ट करेगा? ये नहीं करेगा। ये डिपेंड करेगा लिक्विड पे कि आपने कौन सा लिक्विड वहां पर यूज किया है। अब मान लीजिए हमने इसमें लिया डिस्टिल्ड वाटर। डिस्टिल्ड वाटर का मतलब होता है ऐसा वाटर जिसमें कोई भी मिनरल्स, कोई भी आयन प्रेजेंट नहीं होते हैं, तो ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेगा, तो इसका मतलब ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब मान लीजिए हमने कोई इसमें और, जैसे मान लीजिए विनेगर लिया या हमने ऑरेंज जूस इसमें यूज किया, मतलब वाटर के प्लेस पर हमने ऑरेंज जूस अगर हम इसमें यूज करेंगे तो ये बल्ब ग्लो करेगा। तो इससे ये क्लियर होता है बच्चों कि कुछ लिक्विड्स ऐसे होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं और कुछ लिक्विड ऐसे भी होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। अब इसमें जो लिक्विड्स जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं उनको हम कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट। क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोलाइट। क्या कहते हैं? क्यों, कौन से लिक्विड्स को कहते हैं? जो लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं उनको हम इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। तो बात आपको समझ में आ गई। अगर हमने डिस्टिल्ड वाटर लिया कंडक्ट करेगा? नहीं, तो इसका मतलब ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट है। समझ गए? ऑरेंज जूस अगर हम इसमें लेंगे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, इसका मतलब ये इलेक्ट्रोलाइट है। तो इसका मतलब आपको समझ में आ गया। अब मैं आपको एक बात बताता हूं कि अगर हमने ये एक्सपेरिमेंट किया और उसमें डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया तो ये भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, तो इसका मतलब ये इलेक्ट्रोलाइट है। कास्टिक सोडा अगर हम वाटर में मिक्स करके यूज करेंगे ये भी कंडक्ट करेगा इलेक्ट्रिसिटी को, इसका मतलब ये है कि कास्टिक सोडा भी इलेक्ट्रोलाइट का वर्क करेगा लिक्विड स्टेट में जब हम इसे पानी में मिला देंगे। ओके, कॉमन सॉल्ट को अगर हम वाटर में मिक्स करते हैं उसके बाद अगर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, इसका मतलब ये भी कॉमन सॉल्ट भी क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है वाटर में मिक्स करने के बाद। ओके, तो ये बात समझ में आ गई। ऐसी वेजिटेबल ऑयल हैं, ग्लिसरीन है, हेयर ऑयल है, ये सारे जो है ना ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट हैं, मतलब ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते हैं। ओके, अब you know electrolyte two types के होते हैं, strong electrolyte and weak electrolyte. Strong electrolyte वो होते हैं जो फुली आयोनाइज हो जाते हैं। अब इसका मतलब क्या है, देखो सबसे पहले एक बात इसमें समझने वाली है बच्चों कि जब भी हम किसी भी सॉलिड को, जैसे इसमें मान लीजिए ये कास्टिक सोडा सॉलिड की फॉर्म में होता है, हमने इसे वाटर में मिक्स किया तो क्या होगा, इसके बाद में फ्री मोबाइल आयन बनते हैं। आप कहेंगे मोबाइल का नाम कैसे आ गया, ये केवल जो हम यूज करते हैं वो मोबाइल नहीं होता है, ये दूसरा मतलब इसका मतलब होता है कि ऐसे आयन जो मूव कर सकते हैं जिनको आप कहते हैं फ्री मोबाइल आयन। तो जब हम कास्टिक सोडा को वाटर में मिक्स करेंगे तो फ्री मोबाइल आयन बनते हैं। वो आयन जो है ना जब वो मूव करते हैं तो वो इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्ट होने में हेल्प करते हैं। तो इसका मतलब कहीं भी अगर फ्री मोबाइल आयन, अगर कोई मान लीजिए लिक्विड है, कोई भी लिक्विड हो, अगर उसमें फ्री मोबाइल आयन अगर प्रेजेंट है तो इसका मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, और अगर नहीं है फ्री मोबाइल आयन तो इसका मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा। अब जैसे मान लीजिए कास्टिक सोडा हमने लिया और इसको वाटर में मिक्स किया, तो इसके बाद क्या होगा, उस मिक्सिंग के बाद में ये होगा कि अगर वो लार्ज नंबर यानी लार्ज अमाउंट में अगर फ्री मोबाइल आयन बनाएगा तो इसका मतलब वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, और कोई ऐसा सब्सटेंस जो less number of free mobile ion बनाता है इसका मतलब वो वीक इलेक्ट्रोलाइट है। तो बात आपको समझ में आई, इलेक्ट्रोलाइट टू टाइप्स के होंगे, strong electrolyte and weak electrolyte. Strong electrolyte कौन से होंगे, जो large number of free mobile ion बनाएंगे। जैसे मान लीजिए सल्फ्यूरिक एसिड है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है, ध्यान रखना कॉपर सल्फेट नहीं, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। ऐसे अगर आपने लिया कास्टिक सोडा सॉल्यूशन की फॉर्म में, देन वो लार्ज नंबर ऑफ आयन बनाएगा, इसका मतलब वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कहलाएगा। अच्छा, वीक इलेक्ट्रोलाइट कौन से होंगे, एसिटिक एसिड, ये भी एक एसिड होता है, ठीक है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, यानी अगर हम वाटर में मिक्स करते हैं तो वो भी less number of free mobile ion बनाएगा। ऐसी टैप वाटर। अच्छा, इसमें एक बात और समझने की है कि अगर हम इसमें मान लीजिए वीक इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं यहां पर लिक्विड के प्लेस पर, तो यू नो बल्ब तो ग्लो करेगा, लेकिन ये बल्ब उतना ज्यादा ग्लो नहीं करेगा जितना स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के पुट करने पर ज्यादा, यानी उसकी ब्राइटनेस ज्यादा होगी। क्योंकि अगर ज्यादा मोबाइल आयन होंगे तो वो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, इसका मतलब वो ज़्यादा ग्लो करेगा बल्ब, ये, ये बल्ब ज़्यादा ग्लो करेगा। तो आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। तो बच्चों अब हम समझेंगे conversion of chemical energy into electrical energy. You know आपने कई बार नोटिस किया होगा कि जो हम कार यूज़ करते हैं, जो हम घर में जो टॉय वाली जो कार यूज़ करते हैं, आपके पास जो होगी कार, उसमें आपने नोटिस किया होगा कि जो सेल होता है वो ड्राई सेल होता है, उसमें भी केमिकल्स होते हैं। क्या होते हैं? केमिकल। तो उसमें जो केमिकल होते हैं उसकी वजह से इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है डेवलप होती है, जनरेट होती है, जिससे वो वर्क करते हैं और वो कार को चला पाते हैं। तो इस टॉपिक में आज हम वही समझने वाले हैं कि हम केमिकल एनर्जी को भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो you know 1790 में अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, एक सेटअप दिया था। उसमें उन्होंने क्या किया कि केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया। अब देखो कैसे किया, मैं आपको एक बात बताता हूं। ये एक सेटअप ये लगाया हुआ है, इसको हम समझते हैं पहले, ठीक है। इसमें क्या है कि ये बीकर हमने लिया है, ठीक है, इसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया है। देखो हमेशा ध्यान रखना, डाइल्यूट का मतलब होता है सल्फ्यूरिक एसिड में वाटर मिक्स है, ठीक है। तो हमने ये सल-, अ, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया है। अब यहाँ पर एक कॉपर रॉड लगाई है। कॉपर की मतलब कॉपर रॉड का मतलब होता है मेटल की एक रॉड है, कॉपर एक मेटल होता है, आपको पता होगा, ठीक है। तो एक कॉपर रॉड यहाँ पर है और एक जिंक रॉड है। यहाँ पर टू डिफरेंट हमने रॉड लिए, एक जिंक एंड एक कॉपर की रॉड। और you know ये बल्ब है। अब आपने इसमें देखा है कि कहीं भी बैटरी नहीं है, कहीं भी कोई सेल इसमें यूज नहीं हुआ है, कहीं भी सेल नहीं है। अब you know जैसे ही हम इस सेटअप को लगाएंगे ये बल्ब ग्लो करने लगेगा। तो इसका मतलब ये है कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी बल्ब को मिली, बट इसमें तो बैटरी नहीं है, सेल नहीं है, फिर इसको इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से मिली? तो you know इसमें जो केमिकल रिएक्शन हुई उसकी वजह से इसको इलेक्ट्रिसिटी मिली, यानी इसकी वजह से बल्ब ग्लो होगा। तो कहीं ना कहीं हम ये समझ सकते हैं कि हम केमिकल एनर्जी को भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसका कन्वर्स भी ट्रू होता है। देखो कन्वर्स का क्या मतलब है? कन्वर्स का बच्चों मतलब ये है कि हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी से भी केमिकल रिएक्शन करा सकते हैं। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, मान लीजिए हमने इसमें एक, आ, सेल यूज कर लिया, मान लीजिए सेल यूज कर लिया, ठीक है, ये, और यहां पे हमने कॉपर रॉड ना लगा के ग्रेफाइट की रॉड लगा दी। देखो बच्चों ग्रेफाइट क्या होता है ये जरा समझो, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जरा समझना। अगर हमने इसमें क्या किया, ग्रेफाइट रॉड लगा दी, you know जैसे आपने क्या किया, आपके पास पेंसिल होती है ना, पेंसिल में जो डार्क कलर की यानी ब्लैक कलर की जो रॉड होती है आपने देखा होगा, ठीक है, उसको ग्रेफाइट की रॉड भी कह सकते हैं। उसको अगर हम इसमें यूज कर लें, आपको देखो एक एक्सपेरिमेंट आपकी बुक में भी दिया है, ठीक है, तो अगर हमने वो इसमें यूज कर ली और इसमें बैटरी लगा दी, ठीक है, ये बैटरी का सिंबल होता है, हमने इसमें बैटरी यूज कर ली और हमने इसमें क्या किया, वाटर लिया, लेकिन उसमें कुछ ड्रॉप सल्फ्यूरिक एसिड की डाल दी। क्या किया है हमने, कुछ सल्फ्यूरिक एसिड की इसमें ड्रॉप डालेंगे और हमने इसमें लिया है ये वाटर, और वाटर के साथ में हमने कुछ एसिड की जो है इसमें ड्रॉप डाल दी। अब इस बात को ध्यान रखना, ये जो सल्फ्यूरिक एसिड होता है ना, ये बहुत ज़्यादा कोरोजिव होता है नेचर में, इसीलिए हमें केयरफुली इसको यूज करना चाहिए, ठीक है। अब क्या होगा कि जब हम इसमें बैटरी लगाएंगे अबाउट 9 वोल्ट की, तो you know क्या होगा कि इसमें केमिकल रिएक्शन होने लगेगी और you know यहां पर गैस के बबल्स निकलने लगेंगे। क्या निकलने लगेंगे? बबल्स, गैसेस के बबल्स, अ, निकलने लगेंगे। अब बच्चों एक बात इसमें ध्यान रखना कि इसमें जो है ना नेगेटिव टर्मिनल से जो रॉड कनेक्ट होती है उसको हम बोलते हैं कैथोड, ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। और जो पॉजिटिव वाले टर्मिनल से जो कनेक्ट होती है उसको हम कहते हैं एनोड, हमेशा ध्यान रखना। तो ऐसी रॉड जो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट हो, अब ये वोल्टेक सेल नहीं है, वोल्टेक सेल का तो पहला टॉपिक था, ठीक है। तो अब आपको मैं टॉपिक एक दूसरा बता रहा हूं। देखो हमने क्या समझा अभी, हमने ये समझा कि हम केमिकल एनर्जी से भी, केमिकल एनर्जी को भी हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो वोल्टेक सेल था। अब क्या है, हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल रिएक्शन कराएंगे, यानी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे। अब जरा समझना, ठीक है। तो हमने क्या किया कि यहां पर कैथोड है और ये एनोड है। जो भी बैटरी के पॉजिटिव वाले टर्मिनल से कनेक्ट होगी रॉड, उसको हम कहते हैं एनोड और इसको हम कहते हैं कैथोड, ठीक है। अब इसमें आपको क्या समझना है कि जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे यहां पर कुछ बबल्स निकलने लगेंगे, बबल्स गैसेस के। तो you know आपको पता है वाटर का फॉर्मूला है होता है एच टू ओ। तो वाटर से टू गैसेस निकलेंगी, वो निकलेंगी हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर हम वाटर से इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं तो टू गैसेस निकलती हैं, कौन कौन सी? Hydrogen and oxygen. अब इसमें हमें यह समझना है कि कौन सा ऐसा रॉड है, यानी कैथोड पे कौन सी गैस निकलेगी और एनोड पे कौन सी निकलेगी। तो हमेशा ध्यान रखना एनोड पे निकलती है ऑक्सीजन, कौन सी गैस निकलती है? ऑक्सीजन। और कैथोड पे निकलती है हाइड्रोजन, कौन सी गैस निकलेगी इस पे? हाइड्रोजन। यानी जो बबल्स हैं ये वाले, ठीक है, और ये वाले जो बबल्स हैं ये ऑक्सीजन के बबल्स हैं और ये हाइड्रोजन। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, हाइड्रोजन। ये बात आपको समझ में आ गई। तो देखो कैथोड में आ रहा है H, तो इसका मतलब हाइड्रोजन, ठीक है, एनोड में, एनोड पे निकलेगी ऑक्सीजन। इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे। अब you know जो केमिकल रिएक्शन इसमें होगी वो किस किस पे डिपेंड करेगी। पहला तो नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड, यानी ये इलेक्ट्रोड के नेचर पे भी डिपेंड करती है। अगर इलेक्ट्रोड अच्छे होते हैं तो ज़्यादा केमिकल रिएक्शन होगी, इसका रेट उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। And nature and concentration of the solution, जो इसमें हम सॉल्यूशन यूज करते हैं उस पर भी केमिकल रिएक्शन डिपेंड करती है। अगर हमने कोई और सॉल्यूशन लिया होता तो वो डिफरेंट रेट से रिएक्शन होगी, ठीक है। अब इसमें कुछ इफेक्ट्स, यानी अगर हम केमिकल रिएक्शन इसमें होती है इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, तो उसके कुछ और भी इफेक्ट हो सकते हैं जो आपकी बुक में दी हैं, ठीक है। मेटल में get deposit at the electrode surface, you know यहां तो हमने वाटर लिया है, क्या लिया है? वाटर, तो गैसेस निकली हैं, लेकिन ऐसा भी पॉसिबल है कि अगर मान लीजिए हम इसमें कोई और सॉल्ट लें, जैसे कॉपर सल्फेट लें, तो मेटल भी डिपॉजिट हो सकता है इन इलेक्ट्रोड्स पर, तो ये भी पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है। Gaseous bubbles may get formed in near electrode, देखो गैसियस बबल बन सकते हैं। You know इसमें टॉपिक का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर हम इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं किसी इलेक्ट्रोलाइट से, ठीक है। तो कुछ फिनोमिना हो सकते हैं, तो गैसेस निकल सकती हैं, इसमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, और मेटल भी डिपॉजिट हो सकता है। अब हम मेटल का भी समझेंगे आगे, ठीक है। कलर चेंज हो सकता है सॉल्यूशन का, ठीक है। तो ये एक टॉपिक है, ठीक है। अब हम समझेंगे you know जो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से कुछ ऐसी केमिकल रिएक्शन होती हैं जिनकी हमारी डेली लाइफ में कुछ एप्लीकेशंस हैं। तो you know first है इसमें extraction of metal from ore. तो सबसे पहले हम समझते हैं ओर क्या होता है। You know ओर होता है ऐसा मिनरल जिसमें कोई पार्टिकुलर मेटल की परसेंटेज ज़्यादा होती है, ठीक है। तो कुछ ऐसे metals like magnesium, sodium, aluminium, ये जो मेटल्स हैं ये इलेक्ट्रोलिसिस वाले प्रोसेस से ही सेपरेट होते हैं, ठीक है। अब इसमें सेकंड जो एप्लीकेशन वो है इलेक्ट्रो रिफाइनिंग ऑफ मेटल। अब इलेक्ट्रो रिफाइनिंग का मतलब क्या होता है कि जो मेटल हम ऑब्टेन करते हैं जैसे कॉपर किसी भी प्रोसेस से, तो जो कॉपर मेटल होता है ना वो बिल्कुल प्योर नहीं होता। तो उस कॉपर को प्योर करने के लिए जो हम मेथड यूज करते हैं उसमें इलेक्ट्रिसिटी का यूज होता है, इसीलिए उसको कहते हैं इलेक्ट्रो रिफाइनिंग ऑफ मेटल, ठीक है। You know third इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एप्लीकेशन है वो है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मतलब आपने समझा होगा कि जैसे मान लीजिए ये आयरन का है, अब इसकी मुझे वैल्यू बढ़ानी है, अपीयरेंस बढ़ानी है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस पर सिल्वर की लेयर लगा सकते हैं या कॉपर की लेयर लगा सकते हैं, तो ठीक है। तो अब इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मतलब है कि किसी भी मेटल पे या किसी भी ऑब्जेक्ट पर, ठीक है, किसी मेटल पे हम डिजायर्ड लेयर किसी दूसरे मेटल की लगाना चाहते हैं, कोई थिन लेयर लगाना चाहते हैं, तो उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। अब इलेक्ट्रोप्लेटिंग में क्या होता है, जैसे मान लीजिए जिंक की प्लेट है ये, ठीक है, ये जिंक है और इस पर हम कॉपर की इलेक्ट्रोप्लेटिंग करना चाहते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि हमें क्या करना है कि जिस भी मेटल पे इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी है, the metal which is to be electroplated, उसको हमें कनेक्ट करना है किससे, कैथोड से। ध्यान रखना कैथोड, अभी हमने समझा था ना कि जो भी रॉड नेगेटिव वाले टर्मिनल से कनेक्ट होती है उसे हम कहते हैं कैथोड। आगे टॉपिक बताने से पहले बच्चों एक मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि वैसे तो आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा, बट अगर आपने अभी तक चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। चलो आगे समझते हैं। तो you know negative वाला जो टर्मिनल होता है उसे हम कैथोड कहते हैं, और जो मेटल प्लेट पॉजिटिव वाले से कनेक्ट होगी उसे हम कहते हैं एनोड। तो बेटा ये कौन सी है, एनोड, ये हमारी रॉड है एनोड। अब क्या होगा कि जैसे हम इससे, you know ये स्विच है, ये की है, इसको हम की कहते हैं, ठीक है। तो जैसे हम की को क्लोज करेंगे, कहने का मतलब यहां पर जो स्विच है इसको की क्लोज करने का मतलब है इसमें करंट पास होने लगेगा, ठीक है। तो जैसे हम करंट इससे पास करेंगे तो क्या होगा कि यहां से कॉपर मेटल इसमें डिसॉल्व होगा और यहां से कॉपर इसके पास डिपॉजिट हो जाएगा, यानी जिंक पे डिपॉजिट हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग, ठीक है। अब देखो इसमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग वाला जो प्रोसेस है इसमें हमें समझना है कि जिसको हमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी है जिस पर, उसे हम कहां पे लगाएंगे, कैथोड पे लगाएंगे, ठीक है। अब जिस मेटल की इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी है, यानी जैसे मान लीजिए जिंक है, इस पे हमें कॉपर की थिन लेयर लगानी है, तो उसका प्योर मेटल हम लगाएंगे किस पर, एनोड पे लगाएंगे, ठीक है।
और सुइटेबल सॉल्ट लेना है। जैसे अगर हमें कॉपर की जो है लेयर लगानी है तो हम कॉपर का ही सॉल्ट लेंगे। अब एक बात बताओ, जैसे मान लीजिए ये जिंक है, ठीक है, अब हमें इस जिंक की रॉड पर हमें लगानी है सिल्वर की प्लेटिंग करनी है, सिल्वर की। तो यहाँ पर हमें क्या लेना होगा, सिल्वर लेना होगा। यहाँ तो जिंक लेना है, जिस पे ले, जिस पे मान लो प्लेटिंग करनी है उसे तो हम कैथोड पे लेते ही हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो सॉल्ट आप लोगे ना, ये जो सॉल्ट है, फिर कॉपर सल्फेट नहीं लेंगे। अगर हम सिल्वर की प्लेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्या लेंगे, फिर सिल्वर लेंगे, और यहाँ पर भी सिल्वर नाइट्रेट यानी सिल्वर का ही कोई सॉल्ट लेंगे यहाँ पर। तो ये बात आपको I think समझ में आ गई होगी, क्लियर है। अब you know इसके हमारी डेली लाइफ में काफ़ी कुछ एप्लीकेशंस हैं, आपकी बुक में भी दिए हुए हैं, एक बार आप देख लेंगे, ठीक है। एक्चुअली ये इंप्रूव करता है अपीयरेंस को। जैसे मान लीजिए अभी जिंक की है तो उतनी ज़्यादा शाइन नहीं करेगी, अगर इस पर सिल्वर की प्लेटिंग हो गई तो ज़्यादा शाइन करेगी ऑब्वियसली। प्रोटेक्टिव हो जाती है, प्रोटेक्टिव लेयर कहने का मतलब ये है कि इसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है और ये प्रोटेक्टिव लेयर भी बनाती है। जैसे मान लीजिए अगर ये आयरन की होती, मान लीजिए कुछ सेकंड के लिए कि अगर आयरन की होती तो वो जल्दी डैमेज हो जाती। अगर इस, इस पर अगर हम कॉपर की प्लेटिंग कर देते हैं वो लॉन्ग लास्टिंग चलेगी, उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ा दिया, प्रोटेक्टिव लेयर का भी काम करती है, ठीक है। आपने देखा होगा क्रोमियम कि जो, जो है बाथ टब होते हैं, ठीक है, कार बम्पर्स होते हैं, हैंडल्स जो होते हैं, उन पर भी इलेक्ट्रोप्लेटिंग आती है, जिससे वो लॉन्ग लास्टिंग चलते हैं, ठीक है। और इसमें नेक्स्ट है कॉस्ट को भी मिनिमाइज करता है। ये तो बिल्कुल आपको पता ही होगा। अगर मान लीजिए ये आयरन का है, ठीक है, अगर हमने सिल्वर की प्लेटिंग कर दी या कॉपर की प्लेटिंग कर दी तो ऊपर से तो वो लगेगा कि कॉपर का है, बट अंदर तो आयरन है। तो आयरन होता है थोड़ा चीप और कॉपर होता है थोड़ा सा महँगा, ठीक है, तो एक्सपेंसिव होता है, तो कहीं ना कहीं कॉस्ट को ये रिड्यूस कर देता है। अगर पूरा ही मेटल, जैसे मान लीजिए मेरे पास ये मार्कर है और अगर मैं चाहूँ कि ये मान लीजिए कोई मेटल है, ठीक है, अगर हम पूरा का पूरा अगर कॉपर का होता तो उसकी कॉस्ट ज़्यादा होती, अगर मान लीजिए अंदर अगर आयरन है बाहर कॉपर है तो उसकी कॉस्ट ऑब्वियसली कम होगी, तो ठीक है, तो ये कॉस्ट को मिनिमाइज करने का भी काम करता है। तो बच्चों अब हम आ गए हैं लास्ट टॉपिक पर, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना है, ठीक है। इस फिनोमिना को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। पहले मैं आप लोगों को डेफिनेशन बताता हूं, ठीक है। The phenomena in which electric current can be generated with the relative motion between coil and magnet is called electromagnetic induction. तो you know ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है क्या? एक्चुअली 1831 में फैराडे नाम के एक जो है साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये दिया था, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा एक बात बताइए कि जब लाइट चली जाती है, आपने देखा होगा कई बार जनरेटर वर्क करता है, ठीक है, जनरेटर जो है ना इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करता है, तो उसमें भी यही प्रिंसिपल वर्क करता है इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। तो बच्चों समझते हैं, तो you know ये एक कॉइल है, इसको हम कॉइल कहते हैं, ठीक है, इसमें बल्ब लगा हुआ है, कहीं भी बैटरी नहीं है। अब आप कहेंगे सर ये कॉइल कैसा होता है? You know ये वायर है, इंसुलेटेड कॉपर वायर है। जैसे इंसुलेटेड का मतलब समझते हो ना, जैसे जो घर में जो वायर यूज होते हैं उनको हम इंसुलेटेड कॉपर वायर कहते हैं, ठीक है। जैसे कोई भी वायर हो, ऊपर से उस पर इंसुलेशन होता है, जिससे अगर हम उसे टच करें तो हमें electric current ना लगे। जैसे मान लीजिए इसके अंदर वायर होगा, ठीक है, कॉपर का, बट ऊपर से वो इंसुलेशन होता है, तो उसको हम बोलते हैं इंसुलेटेड कॉपर वायर। तो ये जो कॉइल बनी होती है वो इंसुलेटेड कॉपर वायर की, और ये स्प्रिंग टाइप में ऐसे करके, जो स्प्रिंग टाइप होती है ना सर्कुलर, ऐसे ऐसे करके ऐसे करके ये इसको हम कॉइल कहते हैं। तो अभी एक बात बताइए कि इसमें कहीं भी बैटरी नहीं है तो क्या इसमें ये बल्ब ग्लो करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि बैटरी के कनेक्शन होते। अगर मान लीजिए ये सेल हमने यूज किया है, ये सेल है, ठीक है, अब इससे हमने क्या किया, कनेक्ट कर दिया बल्ब को, ये बल्ब है। तो अब एक बात बताइए, क्या ये बल्ब ग्लो करेगा? ऑब्वियसली करेगा, क्योंकि सेल से इसे electric current मिलेगा तो ये बल्ब ग्लो करेगा। अब यहाँ पे इसे कहाँ से electric current मिल रहा है, तो नहीं मिलेगा, तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब इसमें क्या है, हमारे पास एक मैग्नेट है, हमने क्या किया, जैसे हम मैग्नेट को पास लेके आएंगे, जैसे हम मोशन में मैग्नेट को पास लेके आएंगे, ये बल्ब ग्लो करने लगेगा। तो you know इसके यानी कॉइल के और मैग्नेट के रिलेटिव मोशन की वजह से इसमें electric current जनरेट होने लगा। इसी प्रोसेस को तो हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो ये फैराडे ने अपने एक्सपेरिमेंट में ये बताया, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि अगर हम मैग्नेट को पास लेके जाएंगे, ये जो है इसमें करंट प्रोड्यूस होगा, लेकिन अगर हमने क्या किया कि ये हमारे पास मान लीजिए मैग्नेट है, हम पास लेके आए तो बल्ब ग्लो करेगा, यानी करंट प्रोड्यूस होगा, और पास ले जाके अगर हमने रोक दिया तो फिर करंट प्रोड्यूस इसमें नहीं होगा, और जैसे हम दूर ले जाएंगे फिर करंट प्रोड्यूस इसमें होने लगेगा। तो कहने का मतलब यह है कि मोशन होगा इन दोनों के बीच में, अगर मोशन होगा तो करंट प्रोड्यूस होगा, यानी ये बल्ब ग्लो करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो एक और बात इसमें हमें समझनी है कि अगर हम मोशन को फास्ट करेंगे, जैसे अगर हम एक बार स्लो लेके आए तो करंट प्रोड्यूस होगा लेकिन कम अमाउंट में होगा, अगर हम तेजी से लेके आएंगे तो करंट प्रोड्यूस होगा, ज़्यादा अमाउंट में होगा। तो आप लोगों को कुछ ये ऑब्जर्वेशंस ध्यान रखने हैं, ठीक है। तो अगर मोशन होगा, रिलेटिव मोशन का मतलब यह है कि इन दोनों के बीच में मोशन होना चाहिए, यानी या तो ये मूव करे या हम कॉइल को पास लेके आएंगे तब भी करंट प्रोड्यूस होगा मैग्नेट के पास, ठीक है, इसमें करंट प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो ये टॉपिक था कि अगर, अच्छा इसमें एक बात और समझने वाली है कि अगर मोशन फास्टर होगा तो ज़्यादा करंट प्रोड्यूस होगा, ये बात आपको समझ में आ गई। अगर हम पास लेके आएंगे तो करंट प्रोड्यूस होगा, लेकिन दूर लेके जाएंगे तब भी करंट प्रोड्यूस होगा, लेकिन डायरेक्शन अपोजिट होगी। कुल मिला के बात यह है, समझने वाली बात यह है कि अगर मोशन नहीं होगा तो करंट प्रोड्यूस नहीं होगा, अगर आप पास लेके आओगे तो करंट प्रोड्यूस होगा, उसकी डायरेक्शन जो भी हो, लेकिन अगर दूर लेके जाएंगे तो फिर डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी। तो ये था पूरा चैप्टर, I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you so much, have a nice day.